मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों और बहनों, हमारे YouTube चैनल ज्ञान का सागर में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे घन का संपूर्ण पृष्ठ कैसे ज्ञात किया जाता है। यह घन का चित्र बना हुआ है दोस्तों। आप जानते हैं कि घन छह वर्गाकार पृष्ठ से मिलकर बना होता है और इन सभी पृष्ठों का क्षेत्रफल हमको ज्ञात करना है, तो कैसे ज्ञात करेंगे? तो इसका क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए एक सूत्र होता है। अब दोस्तों हम आइए समझते हैं कि वो सूत्र कैसे तैयार किया जाता है। देखिए, घन जो होता है उसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई सब बराबर होती है। यह छह समान वर्गाकार सतहों से मिलकर बनी होती है। अब एक वर्गाकार सतह जैसे ये हम बना रहे हैं, अब इस वर्गाकार सतह का अगर आपको क्षेत्रफल निकालना है तो क्या करेंगे, इसकी लंबाई और चौड़ाई का गुणा कर देंगे। अब ये वर्गाकार अगर है तो इसकी लंबाई अगर ए है तो चौड़ाई भी ए होगी, तो इसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, लंबाई गुणे चौड़ाई यानी ए स्क्वायर हो जाएगा। अब दोस्तों इसी तरह के, इसी साइज के छः सतह हैं यानी छः पृष्ठ हैं, तो संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, छः ए स्क्वायर हो जाएगा। भाई इसमें छः से हम गुणा कर देंगे, एक सतह का क्षेत्रफल ए स्क्वायर, तो छः समान सतह का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, छः ए स्क्वायर। तो इस तरह से घन का, घन का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल जो होता है वो होता है छः ए स्क्वायर, या इसको हिंदी में लिखेंगे तो छः गुणे भुजा का स्क्वायर। तो आप छः ए स्क्वायर याद करिए या छः गुणे भुजा का स्क्वायर याद करिए। अब दोस्तों चलिए हम इसको हल करते हैं उदाहरण से। मान लेते हैं ये जो आपको घन दिया गया है इसकी भुजा है आठ सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर यानी ए बराबर आठ सेंटीमीटर। अब इसकी अगर लंबाई आठ है तो चौड़ाई भी आठ होगी और ऊंचाई भी आठ होगी। अब इसका संपूर्ण पृष्ठ हमको निकालना है तो कैसे निकालेंगे? संपूर्ण पृष्ठ आप समझ गए होंगे कि जो इसमें छह सतह हैं सबका हमको क्षेत्रफल निकालना है। अब कैसे निकालेंगे? घन का संपूर्ण पृष्ठ बराबर बराबर छः ए स्क्वायर। छः ए कितना है? ए है आठ। छः ए स्क्वायर यानी आठ का स्क्वायर। ए बराबर आठ सेंटीमीटर था तो हमने ए के जगह पर आठ रख दिया। अब यहाँ देखिए छः आठ का स्क्वायर मतलब आठ का गुणा आठ में, तो आठ अट्ठे चौंसठ। अब गुणा करेंगे चौंसठ गुणे छः, अब छः चौके चौबीस के चार हासिल आए दो, छः गुणे छः हो जाएगा छत्तीस और दो अड़तीस, तो तीन सौ चौरासी आया। ये तीन सौ चौरासी और क्षेत्रफल का जो मात्रक होता है वो वर्ग इकाई होता है, तो वर्ग और यहाँ जो इकाई है वो सेंटीमीटर है, तो वर्ग सेंटीमीटर, या इसको लिख सकते हैं सेंटीमीटर का स्क्वायर। अब दोस्तों आइए हम दूसरे उदाहरण से इसे समझते हैं। दूसरा उदाहरण है घन का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करें यदि घन की भुजा चार मीटर है। कह रहा है कि घन का आप संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए यदि उसकी भुजा चार मीटर है। तो एक घन का हम चित्र बनाएंगे। चलिए छोटा सा हम घन यहाँ बना ले रहे हैं, वर्गाकार सतहों से मिलकर बना होता है। चलिए दोस्तों तैयार हो रहा है घन, बना लिया हमने। अब कह रहा है इसकी भुजा जो है चार मीटर है, तो भुजा यानी ए बराबर चार मीटर, यानी इसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सब क्या है, चार मीटर है। अब कह रहा है इस घन का आप संपूर्ण पृष्ठ ज्ञात करें, तो घन का घन का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल वो बराबर होगा छः ए स्क्वायर। अब छः गुणे ए कितना है, ए है चार मीटर, तो यहाँ लिखेंगे चार का स्क्वायर, ये वाला यहाँ आ गया। चलिए छः गुणे पहले वर्ग करेंगे, चार का वर्ग, स्क्वायर मतलब वर्ग। अब चार का गुणा चार में करेंगे तो चार चौके सोलह होगा, यानी चार का वर्ग होगा सोलह। अब गुणा करेंगे छः गुणे सोलह, तो सोलह छक्के छियानवे, छियानवे। और यहाँ क्या आएगा मात्रक, वर्ग इकाई, तो इकाई यहाँ क्या है, मीटर।
या इसको इस तरह लिख सकते हैं, मीटर का स्क्वायर। तो छियानवे मीटर स्क्वायर उत्तर आया। यानी दोस्तों एक घन की भुजा अगर चार मीटर है तो उसका जो संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल होगा वो छियानवे वर्ग मीटर होगा। दोस्तों मुझे आशा है कि मेरा ये वीडियो आपकी समझ में आया होगा, आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो दोस्तों आप हमारे इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। हम आपसे मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। इसी के साथ कहते हैं जय हिंद, जय भारत।